मैं हूँ आयुश्मो और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट हाली में प्रियांका चोप्रा ने एक हॉलिवुड शो डिर्टी लॉंड्री में अपने कई सारे सीक्रेट्स रिवील किये यहां उन्होंने एक जाकेट के बारे में भी बताया जिसे वो कई सालों से अपने साथ रखे हुए हैं और ये जाकेट उनके एक्स बॉइफरिन की है प्रियंका उस जाकेट को पहने हुए कई बार स्पॉट की गई है जाकेट के बारे में अब जो बात सामने आई है वो काफी चौकाने वाली है प्रियंका चोप्रा के जाकेट वाले खुलासे के बाद एक टुवेटर यूजर ने उन्हें टाक कर लिखा प्रियांका चोप्रा ने जाकेट की कहानी बताकर आखिरकाश शारुख खान के साथ अपने रिष्टे को कबूल कर लिया प्रियांका चोप्रा ने यूजर के इस पोस्ट को लाइक कर दिया लेकिन कुछ देर बाद PC ने इस पोस्ट को अनलाइक भी कर दिया इसका मतलब ये है कि प्रियांका चोप्रा ने कहीं न कहीं इस बात को कबूला कि शारुक उनके एक्स बोईफरिन थे प्रियांका चोप्रा ने टीवी शो में ये भी कहा था कि उनका एक्स बोईफरिन वो जाकेट उनके घर पर छोड़ गया था प्रियंका को ये इतनी पसंदाई कि औनोंने इसे अपने पासी रख लिया. यहां तक कि ब्रेकप के बाद जो प्रियंका के एक्स ने उनसे वो जैकेट वापस मांगी तो उनोंने देने से मना कर दिया. आपको बता दे कि प्रियंका चोप्रा की पहली हॉलिवुड फिल्म बेवॉच अमेरिका में रिलीज हो चुकी है फिल्म में प्रियंका के किरदार को खासा सराहा जा रहा है बेवॉच नब्बे के दश्यक की इसी नाम के टीवी सीरीज पर अधारित फिल्म है प्रियंका इस फिल्म में विक्टोरिया के किर्दार में नजर आएंगी फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही टेलेविजन और बॉलिवुड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहें फिल्मी बीट